राष्ट्र रक्षा में जुड़े इस महत्वपून कारकम में हमारे साथ जुड़े देश के रक्षामंत्री, स्रीमान राजनात सिही जी, राष्ट्र रक्षामंत्री, स्रीमान अजय भर्ड जी, रक्षामंत्राले के सभी अधिकारी घण और देश भर से जुड़े सभी साथियों। अभी दो दिन पुर्वही, नवरात्री के इस पावन पर्व के दर्म्यान, अस्ठमी के दीन, मुझे देश को एक बहुती कॉम्प्रिहेंसिव प्लानिंग को ले करके, गती शक्ती इस कारकम को लॉंज करने का आउसर मिला, और आज विजिया दस्मी के पावन पर्व पर, राष्ट को ससक्त बनाने के लिए, राष्ट को अजे बनाने के लिए, जो लोग दिन रात खपा रहे हैं, उनके सामर्थ में और अधिक आधुनिक तानाने के लिए, एक नई दिशा की और चलने का आउसर और वो भी विजिया दस्मी के पावन पर्व पर, यह अपने आप में ही सुप्षंकेत लेकर के आता है, इस कारकम के शुरुवात भारत की महान परंपरा चलते हुए, सस्त्र पुजन से की गई है, हम शक्ति को सुरुजन का माध्यम मानते हैं, इसी भावना के साथ, आज देश अपने सामर्थ को बढ़ा रहा है, और आप सब देश के इन संकल्पों के सार्थी भी है, मैं आप सभी को और पुरे देश को इस आउसर पर विजिया दस्मी की पुनब बहुत बहुत हार्दित बढ़ाई देता हूँ, साथियों, आज ही पुर्वर राष्ठपती भारत रतना डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम जी की जैनती भी है, कलाम साहब ने जिस तरह अपने जीवन को शक्तिशाली भारत के निर्मान के लिए समर्पित किया, ये हम सभी के लिए प्रेरणा है, रक्षाक्षेत्र में आज जो साथ नई कम्पनिया उतरने जा रही हैं, वो समर्थ राष्के उनके संकल्पों को और मजबुती देगी, साथियों, इस वर्ष भारत ने अपनी आज़ादी के 75 साल में प्रवेश किया है, आज़ादी के इस अमरित काल में, देश एक नए भविश्य के निर्मान के लिए नए संकल्प ले रहा है, और जो काम दसकों से अठके थे, उन्हें पूरा भी कर रहा है, 41 ओर्डिनन्स फेक्टरिस को नए स्वरुप में किये जाने का निर्मान, साथ नए कंपनियों की ये शुरुवात, देश की इसी संकल्प यात्रा का हिस्सा है, ये निर्णे पिछले 15-20 साल से लटका हुआ था, मुझे पूरा भरोसा है कि ये सभी साथ कंपनियां आने वाले समय में भारत की सैन्य ताकात का एक बहुत बड़ा आधार बनेगी, साथियों, हमारी ओर्णिनेंस फेक्टरीज कभी दुनिया की स्रक्ति साली संस्ताव में गिनी जाती थी, इन फेक्टरीज के पास सो डेड़ सो साल से भी ज़्यादा का अनुभव है, विश्व युद्ध के समय भारत की ओर्णिनेंस फेक्टरीज का दमखम दुनिया ने देखा है, हमारे पास बहतर संसाधन होते थे, वर्ल्ड क्लास कील होता था, आजादी के बाद हमें जरूरत थी इन फेक्टरीज को अपग्रेड करने की, नू एज टेक्नोलोजी को अपनाने की, लेकिन इस पर बहुत ध्यान नहीं दिया गया, समय के साथ भारत अपनी सामरी जरूरतों के लिए विदोईश्णों पर निर्भर होता गया, इस्तिती में परिवर्तन लाने में ये नई साथ डिफेंस कमपनियां, बहुत बड़ी भूमी का निभाएगी, साथियों, आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट देश का लक्ष भारत को अपने दम पर दुनिया की बड़ी सैन्य ताकत बनाने का है, भारत में आधुनिक सैन्य इंडिस्ट्री के विकास का है, पिछले साथ वर्षों में देश ने मेक इन इंडिया के मंत्र के साथ अपने इस संकल्प को आगे बढ़ाने का काम किया है, आध देश के डिफेंस सेक्टर में जितनी ट्रांसफरंसी है, ट्रस्ट है और टेक्नोलोजी ड्रिवन एप्रोच है, उतनी पहले कभी नहीं थी, आजादे के बाद पहली बार हमारे डिफेंस सेक्टर में इतने बड़े रिफॉर्म्स हो रहे हैं, अटकाने लटकाने वाली नीतियों की जगह सिंगल विंडो सिस्टिम की व्यवस्ता की गई है, इससे हमारे इंडुस्ट्री का confidence बड़ा है, हमारी अपनी भारत की कमपनियों ने डिफेंस इंडुस्ट्री में भी अपने लिए संभावनाय तलाशना शुरू किया है, और अब प्रावेट सेक्टर और सरकार साथ मिलकर राष्ट्र रक्षा के मिशन में आगे भढ़ रहे हैं, यूपी और तमिल नारु के डिफेंस कोरिडोर्स का उधारन हमारे सामने है, इतने कम समय में, बड़ी-बड़ी कमपनियों ने मेक इन इंडिया में अपनी रूची दिखाई है, इससे देश में युवाओं के लिए नए आउसर भी तैयार हो रहे हैं, और सप्लाई चेन के रूप में कई MSME इसके लिए नई संभावनाय बन रही है, देश में जो नितिकत परिवर्तन किया है, उसका परणाम है कि पिछले पांच सालों में हमारा डिफेंस एक्सपोर्ट सवाँ तीन सो प्रतिसत से भी ज़्यादा बढ़ा है, साथियों, कुछ समय पहले ही रक्षा मंत्राले ने ऐसे सो से ज़्यादा सामरिक उपकरोनों के लिस्ट जारी की थी, जिने अब बहार से आयात नहीं किया जाएगा, इन नई कंपनियों के लिए भी देश ने अभी से ही 65,000 करोड रुपिये के ओर्डर स्प्लेश किये हैं, यह हमारी डिफेंस इंडुस्ट्री में देश के विश्वास को दिखाता है, बढ़ता हुआ विश्वास नजर आ रहा है, एक कंपनी एमिनेशन और एक्प्लोजीव की जरुतों को पुरा करेगी, तो दूसरी कंपनी आर्मी वेहिकल्स मेनिफेक्टर करेगी, इसी तरह एडवांस वेपन्स और इक्पिप्मेंट हो, टूप्स कंफर्ट आइटम हो, अप्टिकल इलेक्ट्रोनिक्स हो, या पराशूट, हमारा लक्स है कि भारत की एक-एक कंपनी न केवल इन छेत्रों में एक्स्परटाइज हासिल करें, बल्कि एक ग्लोबल ब्रांड भी बनें, कंपिटिटिव कॉस्ट हमारी ताकत है, क्वालिटी और रिलाइबिलिटी हमारी पहचान होनी चाहिए, साथियों, मुझे विश्वास है कि इस नई व्यवस्था से हमारे हाँ ओर्डिनन्स फैक्टरिज में जो टैलेंट है, जो कुछ नया करना चाहते हैं, उन्हें अपनी प्रतिभा दिखाने के लिए पूरी स्वतंतरता मिलेगी, जब इस प्रकार के एक्सपर्टीज को इनोवेशन का आउसर मिलता है, कुछ कर दिखाने का आउसर मिलता है, तो वो कमार करके दिखाते हैं, आप अपने एक्सपर्टीज से जो प्रोड़क्ट बना का दिखाएंगे, वो भारत के डिफेंस सेक्टर की ख्शंता तो बढ़ाएंगे ही, आजादे के बाद जो एक गैप आ गया था, उसे भी दूर करेंगे, साथ्यों, 21 सदी में कोई देश हो या कोई कमपनी, उसकी ग्रोथ और ब्रांड वेल्यू, उसके रिसर्च और इनोवेशन से ताय होती है, स्वाप्टर से लेकर स्पेस शेक्टर तक भारत की ग्रोथ, भारत की नई पहचान, इसका सबसे बड़ा उधार्ण है, इसलिए मेरा सभी साथ कमपनियों से भी विशेश आग रहे हैं कि रिसर्च और इनोवेशन आपके वर्क कल्चर का हिस्सा होना चाहिए, उसको प्राथिक्ता मिलनी चाहिए, आपको केवल दुनिया की बड़ी कमपनियों की बराबरी ही नहीं करनी है, बलकि फ्यूचर टेक्नलोजी में लीड भी लेनी है, इसलिए ये जरूरी है कि आप नया सोचे, रिसर्च औरियेंटेड हुआओं को जादा से जादा मोका दे, उन्हें सोचने की पुरी छूट दे, मैं देश के स्टार्ट अप से भी कहूँगा, इन साथ कमपनियों के जरिये, आज देश ने जो नई शुरुआत की हैं, आप भी इसका हैसा बनी हैं। आपकी रिसर्च, आपके प्रोडक्स, कैसे इन कमपनियों के साथ मिलकर एक दूसरे की छमताओं से लाभानवित हो सकते हैं, इस और आपको सोच रा चाहिए। साथियों, सरकार ने सभी कमपनियों को एक बहतर प्रोडक्शन एंवार्मेंट देने के साथ साथ पूरी फंक्शनल अटोनोमी भी दी हैं। इसके साथ ही ये भी सुनिशित किया गया है, इन फैक्टरीज के कर्मिचारियों के हीद पूरी तरस से सुरक्षित रहें। मुझे पूरा भरोसा है कि देश को आपकी एक्सपरटाइज का बहुत लाव होगा और हम सम मिलकर आत्म निर्भर भारत के अपने संकल को पूरा करेंगे। इसी भावना के साथ फिर एक बार आप सब को विजादस्पी की बहुत बहुत शुब कामना हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।